Hello dosto, मैं raj और RAJ INDUCTION में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो video का टॉपिक रहेगा वो हेवल्स कंपनी के Induction Cooktop के ऊपर में रहेगा। दोस्तों मेरे पास यहाँ पे फोकस करेंगे, एक हेवल्स की पीसीबी रिपेयर होने के लिए आई है। इसमें आपका जो प्रॉब्लम है, कुछ देर चलने के बाद ई फोर का एरर कोड आता है। क्या ई फोर का एरर कोड आता है? अब कितने देर में ई फोर का एरर कोड आ रहा है, जो हमारे टेक्नीशियन भाई बताए थे लगभग चार से पाँच मिनट, तीन मिनट ऐसे चलता है और डिस्प्ले में ई फोर का एरर कोड आता है। तो दोस्तों अभी जितने सारे नए टेक्नीशियन भाई होते हैं, एस एम डी में जो इंडक्शन होता है तो उन लोग सिर्फ IGBT को चेंज करके देखते हैं, वाइपर बारह को चेंज करके देखते हैं और कैपेसिटर आपको उनको देखने के लिए मिल जाएगा कहीं वीक है, फटा हुआ है, तो उसको रिप्लेसमेंट करके देखते हैं, बाकी इसको रिपेयर करने के लिए कोशिश नहीं करते हैं। तो यही कारण है दोस्तों कि अगर आप जब तक एसएमडी से डरोगे तब तक आप कुछ नहीं कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं और आपको बता रहा हूं कि रनिंग में अगर ई फोर का एरर कोड आता है तो कैसे रिपेयर करेंगे। अगर इस video को देखोगे तो कोई सा भी कंपनी का इंडक्शन हो, कोई सा भी पीसीबी हो इंडक्शन का, आसानी से कुछ देर चलने के बाद एरर कोड आता है, उसको आसानी से रिपेयर कर सकते हो। इस video में थ्योरिकल और प्रैक्टिकल और एक तो आपको बहुत बढ़िया एक्सप्लेन भी करने वाला हूँ। ओके दोस्तों, दोस्तों यहाँ पे फोकस करेंगे। नॉर्मली मैंने Induction Cooktop को यहाँ से ऑन कर दिया। यहाँ पे दोस्तों एक सौ बीस मिनट दिखा दिया। टेम्परेचर को और ज़्यादा हाई कर देते हैं कि जल्दी ही एरर कोड आए। और आपको जैसे ई फोर का एरर कोड आ रहा है तो यहाँ पे टाइमिंग बता दूंगा कि इतने देर में आ रहा है और उसका ये जो एरर कोड आएगा उसको कैसे रिपेयर करेंगे इसके बारे में आपको बता रहा हूँ। अभी दोस्तों यहाँ पे फोकस करेंगे कि यहाँ पे ई फोर का एरर कोड आ गया। ओके, यानी समझ लो एक मिनट के अंदर ही ये ई फोर का एरर कोड आ गया। अब ई फोर का एरर कोड क्यों आया तो इसी के बारे में आपको थ्योरिकल और प्रैक्टिकल दोनों बताऊंगा। ओके, अब दोस्तों सबसे पहले फोकस करेंगे रनिंग में, यानी समझ लो तीस सेकेंड हो या एक मिनट हो या दो मिनट के अंदर कोई सा भी कंपनी का इंडक्शन हो, चलने के बाद अगर एरर कोड आता है, नॉर्मली आपने देखा ई फोर का आ रहा है, तो दोस्तों आपको पता नहीं कि कौन सी सेक्शन की प्रॉब्लम होगी। तो आपको यहाँ बताना चाहता हूँ, देखिए रनिंग में जब भी कोई एरर कोड आता है, या यहाँ पे टॉप सेंसर की प्रॉब्लम हो सकती है या दोस्तों यहाँ पे IGBT sensor की प्रॉब्लम हो सकती है। क्लियर? अब आपको कैसे कंफर्म करोगे कि IGBT sensor खराब है कि टॉप सेंसर खराब है? लेकिन यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ कि बहुत कोई बोलता है सर सेंसर, देखो ये सेंसर नहीं है, ये क्या है दोस्तों, एक प्रकार का रजिस्टेंस है। हम इसको एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे बताना चाहता हूँ, ये रजिस्टेंस उस टाइप का रजिस्टेंस है, यानी दोस्तों ये जो रजिस्टेंस है इस प्रकार का रजिस्टेंस है, यानी इस टाइप का रजिस्टेंस है, ये टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करता है। क्लियर? यानी इसके ऊपर जब टेम्परेचर पड़ेगा तो ये रजिस्टेंस की वैल्यू कम होगी। ओके, तो दोस्तों इसी के वजह से इसको हम बोलते हैं टेम्परेचर सेंसर भी बहुत कोई बोलता है, टेम्परेचर रजिस्टेंस भी बोलता है। लेकिन अगर हम प्रॉपर इसको बताया जाए तो इसको हम बोलते हैं NTC thermistor.
और इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है 100 के। ओके, इसको बोलते हैं NTC थर्मिस्टर 100 की वैल्यू होती है और ये भी रेजिस्टेंस के जैसे परसेंटेज के हिसाब से आता है, ये 5% यानी इसकी वैल्यू आप 5% कम और ज़्यादा करके यूज कर सकते हो। क्लियर। अब दोस्तों यहाँ पे फोकस करेंगे, नॉर्मली कैसे फोकस करना है, ये वाला जो आपका पॉइंट है इस पे आएगा आपका 5 वोल्ट, पावर सप्लाई से 5 वोल्ट आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने 5 वोल्ट लिख देता हूँ पावर सप्लाई से। उसके बाद में दोस्तों ये आपका जो यहाँ बीच में देख रहे हो ये क्या है, 100 के रेजिस्टेंस समझ लो, एग्जाम्पल के लिए मैं कुछ नहीं बता रहा हूँ, ये 100 के रेजिस्टेंस है। क्लियर। अब यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे 5 वोल्ट आ गया, ये आपका 100 के रेजिस्टेंस है। और यहाँ से दोस्तों रेफरेंस, इसकी जो रेफरेंस होगी, इस जो अब ये चेंज होगा तो चेंज होने के बाद जो भी इसका रेफरेंस होगा, ये जो माइक्रो कंट्रोल आईसी देख रहे हो ना यहाँ पे, इसके 10 नंबर पिन को पता चलेगा। ओके, यानी क्या कर रहा है समझ लो, यानी ये चेंज हो रहा है तो क्या इसमें इफेक्ट हो रहा है, तो ये 10 नंबर पिन पिन को क्या चलेगा पता चलेगा। ओके, अभी यहाँ पे हम बात करेंगे सबसे पहले कि यहाँ पे 5 वोल्ट आया, इसके ऊपर टेम्परेचर पड़ेगा क्योंकि रेजिस्टेंस है, टेम्परेचर के अकॉर्डिंग काम करता है। जैसे इसके ऊपर टेम्परेचर पड़ेगा तो ये क्या होगा दोस्तों, इसकी वैल्यू कम होगी। यानी समझ लो ये एक के जी का बर्फ़ है, बर्फ़ जान गए ना, एक के जी का बर्फ़ है, इसके ऊपर जब टेम्परेचर पड़ेगा तो बर्फ़ पिघलता है। अब बर्फ़ पिघलेगा तो पानी जैसा लिक्विड में बदल जाएगा। अब लिक्विड होगा तो जहाँ पे दोस्तों उसको मिलेगा उधर से भागने की कोशिश करेगा। अभी ये क्या है दोस्तों, ठोस के रूप में है। बात को मेरे समझने की कोशिश करना दोस्तों, ये ठोस के रूप में है। जब इसके ऊपर टेम्परेचर पड़ेगा सूरज जैसे तो ये पिघलना शुरू हो जाएगा। तो पिघलेगा तो पानी यानी द्रव जैसे हो जाएगा, तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये तो जाएगा, लेकिन इसका जाने का जो नाली है, ये नाली इसको हम बोल सकते हैं, जाने का नाली है, ये नाली यहाँ पे जाएगा। ओके, ये दस नंबर दस नंबर पे जा रहा है नाली। और एक नाली को क्या कर दिया है कि ज़्यादा नाली यहाँ पे 10 नंबर पे मत जाए, ये थोड़ा सा ग्राउंड भी हो जाए। ओके, यहाँ पे रेजिस्टेंस लगा के ग्राउंड भी कर दिए हैं। ओके, तो हम दोस्तों क्या करेंगे, अभी यहाँ पे चेक करेंगे जैसे 10 नंबर पिन पे तो कितना वोल्टेज है। ओके, नॉर्मली तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, सप्लाई देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों मैं सप्लाई देता हूँ। सप्लाई देने के बाद दोस्तों अभी देख सकते हैं 10 नंबर पिन के, कौन से आईसी के, इसका रेफरेंस कहाँ पे जाएगा, 10 नंबर पिन पे। ये आपका दिखा रहा है समझ लो 0.25 वोल्ट, 0.25 वोल्ट। अभी ये तो है 100 के का। अब हम इसके ऊपर सूरज का प्रकाश डालेंगे। ओके, तो देखना मौसम के जैसे चेंज होता है, मौसम के तरह बदल नहीं जाओगे वाला सुने हो ना, तो वैसे चेंज होगा। तो मेरा सूरज का प्रकाश यहाँ पे इसके ऊपर डालना शुरू किया, देख सकते हैं। मीटर पे आप फोकस करो, और यहाँ पे मैं टेम्परेचर और एयर दोनों बढ़ा कर देता हूँ, देख सकते हैं ना।
हुआ ना। अब भी जैसे इसके ऊपर प्रकाश पड़ा, यानी ये समझ लो बर्फ़ बन गया, पिघल गया। अब इसका नाली दस नंबर पे जाने लगा कि हाँ मेरे को मिल रहा है, ये देख सकते हैं। ओके, अब मैंने इसका प्रकाश को जैसे हटाऊंगा तो यहाँ पे धीरे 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 फिर बर्फ़ बन बन जाएगा और यहाँ की वोल्टेज कम हो जाएगी। तो दोस्तों ऐसे चेक करोगे सेंसर को तो इसका मतलब आपका कॉइल सेंसर वर्किंग सही कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, यानी कॉइल सेंसर जो है आईसी पे रेफरेंस ले रहा है, बस आपको क्या करना है, टॉप सेंसर को चेक कर लेना है, ऐसे ही चेक करना है जैसे मैंने आपको बताया, तो आपका सही काम कर रहा है। आपको इंडक्शन चला के देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस आपको थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा, रास्ता खोजना पड़ेगा कि आईसी के कौन से पिन पे जाएगा। थोड़ा सा कठिन है, थोड़ा सा आप मेहनत करोगे तो आसानी से प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे। यानी मैं श्योर बोल सकता हूँ कि कॉइल सेंसर की प्रॉब्लम नहीं है। अब हम IGBT sensor के तरफ बढ़ेंगे। सेम प्रोसेस जैसे मैंने आपको बताया, सेम प्रोसेस वैसे ही है। ओके, बस यही है कि जो बर्फ़ था पानी में बदला, दस नंबर पिन पे क्या होगा, जमा हो गया जाके। अब लेकिन ये क्या हो गया दोस्तों, समझ लो ये इसका प्रोसेस थोड़ा सा जस्ट अपोजिट रहेगा, काम वही है लेकिन थोड़ा अपोजिट रहेगा, इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे अब फोकस करना है, कैसे, यहाँ पे टोटल माइक्रो कंट्रोलर है, अलग अलग पिन की अलग अलग वर्किंग होती है। अब हमने यहाँ पे जो पाँच नंबर वाले पिन है इसका काम क्या है, ये क्या बोल रहा है, हम इसको क्या समझेंगे। सबसे पहले ये क्या कर दिया, फाइव वोल्ट आउट कर दिया, ठीक है, इसका काम है फाइव वोल्ट आउट करना, ठीक। अब दोस्तों यहाँ पे क्या होगा, जैसे फाइव वोल्ट आउट कर दिया तो यहाँ से दोस्तों ये ट्रैक आपका यहाँ पे एक टेन के का रेजिस्टेंस लग गया बीच में, ये रोकने का वोल्टेज को थोड़ा सा रोकेगा। अब टेन के रेजिस्टेंस लगाने के बाद दोस्तों सीधे हम इसी ट्रैक को आगे जाएंगे तो यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे भी हंड्रेड के का रेजिस्टेंस लग गया, रेजिस्टेंस है ना हंड्रेड के का, बस समझने की आप कोशिश करना। एक पॉइंट यहाँ पे हो गया जो घुमा फिरा के यहाँ पे समझ लो फोर पॉइंट नाइन वोल्ट आएगा। और ये दूसरा जो पॉइंट होता है दोस्तों, ये जो आप IGBT देख रहे हो नॉर्मल यहाँ पे मैंने बना देता हूँ IGBT, एक पिन को लिख देता हूँ गेट, कलेक्टर और एमीटर। एमीटर हमेशा किससे जुड़ा रहता है दोस्तों, ग्राउंड पिन से। ओके, अभी दोस्तों यहाँ पे आपको फोकस करना है, ये हमारा आईसी का जो पाँच नंबर पिन है इसका काम है पाँच वोल्ट फाइव वोल्ट आउट करना। ये आउट कर रहा है, आउट कर रहा है, लेकिन दोस्तों ये तो आउट तो कर रहा है, जब इंडक्शन कुकटॉप गर्म होगा तो इसकी जो पाँच वोल्ट है, इसको पता है कि जैसे इंडक्शन कुकटॉप गर्म होगा मैं जो पाँच के जी का वेट रखा हूँ, यानी पाँच के जी यानी फाइव वोल्ट का जो वेट रखा हूँ वो मैं थोड़ा हल्का धीरे धीरे हो जाऊँगा। ओके, तो इसका यही है। अब क्या होता है कि मैंने यहाँ से इसको क्या करता हूँ, ये रास्ता है, ये पाइप बना दिया, यहाँ पे एक टेन के का रेजिस्टेंस लगा दिया पाइप में।
समझने मेरी बातों को। फिर एक यहाँ से और आगे जाएंगे, फिर क्या करता हूँ, यहाँ पे हंड्रेड के का रेजिस्टेंस लगा देता हूँ और यहाँ पे क्या करता हूँ दोस्तों, मैं ग्राउंड से इसको कनेक्ट कर देता हूँ। एक पॉइंट पे आपका फाइव वोल्ट आएगा और एक पॉइंट को मैं ग्राउंड कर देता हूँ। ओके, अब दोस्तों इसको फोकस करना, ये हंड्रेड के का रेजिस्टेंस है, यानी क्या है दोस्तों, टेम्परेचर रेजिस्टेंस है। इसके ऊपर मैं मारूंगा टेम्परेचर तो इसकी क्या होगा दोस्तों, ये बदल जाएगा। अब बदल जाएगा तो ये नहीं कि हंड्रेड के है तो ज़्यादा हो जाएगा, ये कम होगा। ये नॉर्मली समझ लो, इसके ऊपर जैसे टेम्परेचर पड़ेगा, जितने ज़्यादा टेम्परेचर पड़ेगा उतने इसकी वैल्यू कम होगी। ओके, अब इसकी वैल्यू कम होगी मान लो, तो इधर उधर जैसे वैल्यू कम होगी तो ये जो हंड्रेड के है तो हो सकता है दोस्तों आपका पचास के हो जाए, तो पचास के हो जाएगा। यहाँ पे फाइव वोल्ट आ रहा था तो दोस्तों फाइव वोल्ट सीधे कितना हो जाएगा, फोर वोल्ट हो जाएगा। जितना ज़्यादा इसके ऊपर टेम्परेचर पड़ेगा उतना ज़्यादा वोल्टेज को ग्राउंड करते जाएगा, ग्राउंड करते जाएगा और यहाँ पे दोस्तों ये थोड़ा हल्का होते जाएंगे। लेकिन अगर ये क्या होगा, ख़राब हो जाता है तो इसके ऊपर टेम्परेचर पड़ेगा तो कुछ पता ही नहीं चलेगा इनको कि क्या हो रहा है, क्या हो गया कि मेरा वजन ज़्यादा हो गया, मैं कैसे कम करूं। तो ये क्या करेंगे, सीधे जो माइक्रो कंट्रोलर आईसी अंदर में बैठे हैं उनको बताएंगे कि मैं काम नहीं कर रहा हूँ, मैं वजन रखे रखे ना थक गया हूँ और मैं हार मान गया, और तुरंत ई फोर को दे देंगे कि भैया आप ई फोर का दो और कस्टमर को बोलो ले जाए सर्विस सेंटर में और बनवा के लेके आए। ठीक है, तो इसका मैं आपको प्रैक्टिकल करके बता रहा हूँ। अब दोस्तों आपको फोकस करना है, मैंने ये वाला जो वायर है मल्टीमीटर का जो पॉजिटिव पाँच नंबर पिन से कनेक्ट कर दिया हूँ। यहाँ पे दोस्तों टेम्परेचर सेंसर है, टेम्परेचर रेजिस्टेंस है हंड्रेड के का। मल्टीमीटर पे आप फोकस करोगे तो यहाँ पे फाइव वोल्ट शो कर रहा है, यानी जो पाँच नंबर पिन है उन वो पाँच वोल्ट आउट कर रहा है। कब तक आउट करेगा, जब इंडक्शन आपका वर्किंग होने लगेगा, गर्म होने लगेगा, तो ये अपना जो वजन है, ये पाँच के जी का जो वजन रखे हैं, इनको काम वही है कि थोड़ा देर में इनका वजन धीरे धीरे कम हो। ओके, तो उसी को हम प्रैक्टिकली कैसे चेक करेंगे। नॉर्मली दोस्तों अभी मेरे पास लाइटर नहीं है, नहीं तो और मज़ा आ जाता। अभी मैं क्या करता हूँ, टेम्परेचर के ऊपर टेम्परेचर मारूंगा, यहाँ पे देख सकते हैं, और मीटर में आप फोकस करेंगे तो कुछ यहाँ पे कुछ प्रभाव ही नहीं पड़ रहा है, पाँच नंबर पिन को कुछ प्रभाव ही नहीं पड़ रहा है। ओके, इनको प्रभाव पड़ना चाहिए, इनको होना चाहिए कि हमारा जो अगला आदमी है वो क्या हो रहा है, धीरे धीरे कमज़ोर हो रहा है, हम उसको यहाँ से ताकत भेजेंगे, यानी वोल्टेज को एक क्या करेंगे दोस्तों, आउट करेंगे, लेकिन कुछ यहाँ पे इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। तो कुल मिला के दोस्तों आपको मैं बताना चाहता हूँ, आपका जो ये सेंसर है, ये वाला सेंसर यानी हंड्रेड के का NTC थर्मिस्टर रेजिस्टेंस, ये आपका ख़राब हो गया है।
अभी आप यहाँ पे इसको लगा निकालता हूँ मैं और दूसरा आपको प्रैक्टिकली करके दिखा रहा हूँ। अब दोस्तों फोकस करना, मैंने यहाँ से निकाल दिया इसको, ठीक है, यहाँ पे लगा था एसएमडी में। अब दोस्तों यहाँ पे एक क्वेश्चन खड़ा होगा, सर मेरे पास एसएमडी में नहीं है तो क्या डीप में लगा सकते हैं क्या? बिल्कुल लगा सकते हैं, ओके। क्योंकि दोस्तों मैं यहाँ पे देखो कंपनी वाले भी हमारे लिए ऑप्शन छोड़ देते हैं। यहाँ पे देखो आर टी वन लिखा हुआ है, देख सकते हो, तो यहाँ पे भी हम लगा सकते हैं आसानी से। अब दोस्तों आप फोकस करेंगे, मैंने यहाँ पे लगा दिया, लगाने के तो लगा दिया, अब आपको काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है इसको कौन बताएगा, मैं ही बताऊंगा। अब दोस्तों आपको फोकस करना है, मैंने यहाँ पे लगा दिया हंड्रेड के का थर्मिस्टर यहाँ पे मैंने लगा दिया, लगाने को तो लगा दिया, लेकिन दोस्तों ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है इसको कैसे पता चलेगा माइक्रो कंट्रोलर के कि ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ओके, तो मैं फिर से इसको क्या करता हूँ, सप्लाई देना चाहता हूँ। सप्लाई देने के बाद दोस्तों यहाँ पे जैसे लगाया तो थोड़ा वोल्टेज यहाँ पे क्या हुआ, कम हुआ, 4.5 हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे फोकस करना, <clears throat> नॉर्मली मैंने आपको बताया कि जैसे इसके ऊपर टेम्परेचर मार रहा हूँ मैं तो इसकी वैल्यू देखिए यहाँ वोल्टेज जो है कम होते जा रही है, यहाँ पे देख सकते हैं, इसकी देख सकते हैं आप। ओके, अब जैसे नॉर्मली इसको टेम्परेचर हटा देता हूँ, नॉर्मल टाइप में धीरे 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 इसकी वैल्यू बढ़ती रही है तो यहाँ पे वोल्टेज भी बढ़ते जा रहा है, धीरे धीरे इसकी वैल्यू कम होगी तो यहाँ वोल्टेज भी कम होगा। लेकिन दोस्तों Induction Cooktop में अगर प्रैक्टिकल करोगे, मान लो नॉर्मली एक इसको चेक करोगे तो इतना आपका इतना जो वोल्टेज जो डाउन हो रहा है उतना नहीं होगा, थोड़ा मिली वोल्ट में होता है क्योंकि टेम्परेचर ज़्यादा हम यहाँ पे दे रहे हैं। ओके, तो वैसे इसकी होती है। अब दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे दोस्त हमसे क्वेश्चन करेंगे कि छोटी सी प्रॉब्लम थी आपने बहुत लंबा बना दिया। लंबा इसलिए बनाया दोस्तों क्योंकि अगर आप 20 से 22 मिनट टाइम देंगे ना तो फ्यूचर में कभी भी इस प्रॉब्लम आपके पास आता है कोई सा भी Induction Cooktop का तो आसानी से रिपेयर कर लोगे, क्योंकि मेरा लास्ट वीडियो था, मैंने इस तरह का एक्सप्लेन भी कर दिया। अभी दोस्तों यहाँ पे अगर कुछ डाउट होगी तो कमेंट करना, इसी टॉपिक पे सिर्फ आपका कमेंट पढ़ के आपका आंसर मैं दे दूंगा एक आध दिन आके। और दूसरी दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन लोग करेंगे, सर जो एसएमडी पैकेज में आपने बताया, अगर एसएमडी पैकेज में नहीं मिल रहा है तो मैंने आपको डीप लगा के बता दिया। डीप वाला आसानी से मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे मैं दे देता हूँ, वहाँ से आप खरीद सकते हो या मेरे से मंगा सकते हो। दोस्तों अगर घर बैठे Induction का कंपोनेंट लेना चाहते हो तो इस video को फॉलो जरूर करना। दोस्तों कंपोनेंट कैसे ऑर्डर करें, तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे गूगल खोलना है, गूगल में लिखना है W W dot Raj induction dot com. Okay, यहाँ से जैसे सर्च करोगे तो आपको यहाँ पे प्रोडक्ट नेम, प्रोडक्ट में जाना है और इसको क्लिक करना है।
जैसे इसको क्लिक करोगे तो मेरा यहाँ पे एक वेबसाइट ओपन हो जाएगा। जैसे यहाँ पे वेबसाइट ओपन हो जाएगा दोस्तों तो आप देख सकते हैं सबसे पहले नियम और शर्तें को आपको पढ़ना है। दोस्तों जो नियम और शर्तें हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। ओके, अब यहाँ से मेरा प्रोडक्ट शुरू हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे आठ सौ सड़सठ I D number, हर प्रोडक्ट में आईडी नंबर लिखा रहता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जितने सारे प्रोडक्ट आप देखोगे हर प्रोडक्ट में आईडी नंबर लिखा रहता है। दूसरी चीज़ दोस्तों, आपको कम से कम कितना मंगाना है, जैसे यहाँ पे आईडी नंबर 808 है, मीन यहाँ पे कम से कम 10 पीस कंपलसरी है। आईडी नंबर 344 है, कम से कम 5 पीस कंपलसरी है। वैसे दोस्तों हर प्रोडक्ट में आईडी नंबर लिखा रहता है। दोस्तों लगभग 400 से 500 प्रोडक्ट मेरे पास है। अगर आपको जो भी प्रोडक्ट चाहिए उसको चॉइस कर लो, और चॉइस करने के बाद दोस्तों जो आपको ज़रूरत होगा वहाँ पे दोस्तों आईडी नंबर नोट करो। जैसे आपको सैंपल के लिए यहाँ पे दिखा रहा हूँ, एग्जांपल के लिए समझने की कोशिश करना, एक तरफ आईडी नंबर और एक तरफ आपको कितना पीस चाहिए उसको नोट कर दो। ओके, और नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा WhatsApp No है, उस WhatsApp No पे सेंड करो। जैसे मेरे पास सेंड करोगे दोस्तों तो आपको मैं एक कोटेशन बना के भेजूंगा 12 घंटे के अंदर में, और उस कोटेशन के साथ साथ में मैं आपको एड्रेस फॉर्मेट भी भेजूंगा। अगर आपके समझ लो मेरे ऊपर विश्वास है दोस्तों, क्योंकि मेरा जो प्रोडक्ट है कैश ऑन डिलीवरी नहीं है, प्रीपेड है, तो दोस्तों वहाँ पे बिल को ओपन करोगे, ओपन करने के नीचे में दोस्तों वहाँ पे मेरा डिटेल्स है, अकाउंट नंबर है, फ़ोनपे है, वहाँ पे दोस्तों अपना जो भी बिल है वो वहाँ पे पे करोगे। पे करने के बाद दोस्तों मेरे व्हाट्सएप पे स्क्रीनशॉट भेज दोगे और उसके दोस्तों 48 घंटे के अंदर में आपका सामान यहाँ से डिस्पैच हो जाएगा। जो आपका डिस्पैच हो जाएगा वो डिलीवरी कुरियर या दोस्तों समझ लो स्पीड पोस्ट के माध्यम से जाएगा। और दोस्तों सेवन डेज से लेके टेन डे के अंदर में आपके घर तक आपका सामान पहुँच जाएगा। तो दोस्तों इस टाइप का आप ऑर्डर कर सकते हो। Thanks for दोस्तों।